Hello friends, welcome to my channel Dev gk tricks. Friends, इस चैनल पर सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कराई जाती है और परीक्षा के दृष्टि से जो भी हमारे टॉपिक महत्वपूर्ण होते हैं उनको बोर्ड के माध्यम से लाइव मास्टर वीडियो पढ़ाए जाते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक हमें Un academy पर फॉलो नहीं किया है तो Un academy पर फॉलो कर सकते हैं। इसके लिए आप Un academy का लर्निंग ऐप प्ले स्टोर से इंस्टॉल कर लेंगे तो आपको हमारे द्वारा दिए गए कोर्सेज के वीडियो आसानी से प्राप्त हो जाएंगे। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, क्लिक करके फॉलो कर लीजिए। यहाँ पर आपको S S C, S S C, C G L, U P S C, U P police, U P TET, C TET के सभी कोर्स जी के, जी एस, हिंदी, पर्यावरण अवेलेबल कराए गए हैं। साथ में अगर आपको किसी प्रकार की समस्या होती है तो आप हमसे वहाँ पर मैसेज कर सकते हैं और चैट भी कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आइए हम लोग Current affairs की अपनी सीरीज को आगे बढ़ा रहे हैं और यहाँ पर यूपी स्पेशल से संबंधित हम Current affairs लाए हैं। और इस वीडियो के बाद हम लोग देखेंगे हमारे जो पिछले वीडियो में लोगों ने कमेंट किया था तो उसमें से कुछ लोगों का जवाब सही है और कुछ लोगों का कहना है कि हमारे आप मतलब कुछ बातें हैं उनको हम बाद में बताएंगे वीडियो के अंत में। तो यहाँ पर देखा जाता है, पहला हमारा क्वेश्चन है कि इलाहाबाद मंडल का नाम परिवर्तित कर अब प्रयागराज कर दिया गया है। यहाँ पर इलाहाबाद का ही नहीं, सिर्फ इलाहाबाद मंडल जो हमारा पूरा है उसको चेंज करके रख दिया गया है, अर्थात वहाँ का नाम अब हो गया है प्रयागराज। ठीक है, कब किया गया है? 18 अक्टूबर 2018 को जिला इलाहाबाद का नाम जिला प्रयागराज के रूप में कर दिया गया है। इलाहाबाद की बात करें तो इसके मंडल के अंदर चार जनपद आते हैं, प्रयागराज, कौशाम्बी, फतेहपुर, प्रतापगढ़, ये जनपद हमारे आते हैं। यह मंडल इलाहाबाद के नाम से जाना जाता है। मंडल का मुख्यालय हमारे कहाँ पर? इलाहाबाद में ही स्थित है। अतः इस मंडल का नाम अब भी परिवर्तित हो गए, अब हमारा क्या हो जाएगा? प्रयागराज मंडल, प्रयागराज किए जाने की संस्तुति की गई है और हो चुका है। नेक्स्ट हमारा एक और अपडेट हुआ था जो कि हमारा जनपद है अयोध्या एवं मंडल अयोध्या, इसका हमारा चेंज हो गया है। अर्थात ये हुआ है 12 नवंबर 2018 को जनपद फैजाबाद का नाम बदल बदलकर अब जनपद अयोध्या एवं मंडल फैजाबाद रखा गया है। आपको यहाँ पर पॉइंट दिखा है, यहाँ पर दिया है कि 12 नवंबर 2018 को जनपद फैजाबाद का नाम जनपद हमारा अयोध्या एवं मंडल का नाम फैजाबाद रख दिया गया। ठीक है, अर्थात फैजाबाद का नाम बदलकर पूरा अयोध्या मंडल कर दिया। पूरी तरह से मतलब जो फैजाबाद था अब उसका नाम क्या हो जाएगा? अयोध्या हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पर ये कब देखो, यहाँ पर है 6 नवंबर 2018 को उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने फैजाबाद जनपद का नाम अयोध्या किए जाने की घोषणा की है। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला भी क्वेश्चन है रानी हो। ठीक है, एक स्मारक हमारा है रानी हो स्मारक का शिलान्यास किया और ये हमारे किसने किया, किसके सहायता से, तो देख सकते हैं 6 नवंबर 2018 को मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ तथा कोरिया की प्रथम महिला श्रीमती जिम कोंग सुक ने अयोध्या में दीपोत्सव 2018 के तहत राम की पैड़ी पर दीप जलाए, ठीक है। कौन जलाए यहाँ पर? कोरिया की भी हमारी प्रथम महिला जो श्रीमती आई थी, कौन सी? किम जोंग सुक। ये उन्होंने क्या किया? दीपोत्सव में भाग लिया और इन्होंने सरयू के तट पर रिमोट के माध्यम से मुख्य दीप का प्रज्वलन किया। किसके माध्यम से किया है? तो यहाँ पर देख सकते हैं रिमोट के माध्यम से किया है। अगला है, इस अवसर पर सरयू तट पर तीन लाख से अधिक हमारे दीप जलाए गए और अयोध्या दीपोत्सव 2018 का नाम अब Guinness book Guinness book of world record में शामिल हो गया है, ठीक है। बहुत ज़्यादा दीपक हमारे जलाए गए, तीन लाख से अधिक दीपक काफ़ी होते हैं। नेक्स्ट हमारे यहाँ पर पॉइंट दिया जा रहा है कि मुख्यमंत्री जो थे और दक्षिण कोरिया के पर्यटन, संस्कृति एवं खेलकूद मंत्री डू जांग हुआन द्वारा रानी हो स्मारक का शिलान्यास दक्षिण कोरिया की प्रथम महिला की उपस्थिति में राम की पैड़ी अयोध्या में किया, ठीक है। कहाँ पर किया है? अयोध्या में किया है। अगला हमारा पॉइंट यहाँ पर एक देख सकते हैं कि रानी हो अर्थात हु होंग ओके को अयोध्या में रानी सूरी नतना के नाम से जाना जाता था, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हैं हमारा पॉइंट दिया है। अगला हमारा है भारत रत्न अटल बिहारी वाजपेयी इकाना क्रिकेट स्टेडियम है कहाँ, इसके बारे में देखते हैं, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। 6 नवंबर 2018 को उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने इकाना स्पोर्ट्स सिटी जो कि गोमती नगर विस्तार लखनऊ में है, ठीक है, कहाँ पर है? लखनऊ में। तो उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा गिनी सहभागिता के आधार पर नवनिर्मित भारत रत्न जो कि श्री अटल बिहारी वाजपेयी इकाना स्टेडियम को देश को समर्पित कर दिया है। और इसे देखते हैं हमारे क्या हमारा है, तो इस अवसर पर उन्होंने उत्तर प्रदेश के पूर्व अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट खिलाड़ियों जो कि हमारे हैं आरपी सिंह एवं प्रवीण कुमार को सम्मानित भी किया है। अगला देखते हैं क्वेश्चन हमारा है सहारनपुर जो कि हमारा है उत्तर प्रदेश का पहला खुले में शौच से मुक्त मंडल है और यहाँ से आने की संभावना है क्वेश्चन की। तो 30 सितंबर 2018 को योगी आदित्यनाथ ने सहारनपुर मंडल को पूर्ण रूप से खुले में शौच से मुक्त कर दिया है, ठीक है, मुक्त मंडल घोषित कर दिया है। सहारनपुर मंडल राज्य का पहला मंडल है जिसके सभी जिले खुले में शौच से मुक्त होंगे, अर्थात ओडीएफ घोषित हो चुके हैं। अगला देखते हैं धान का समर्थन मूल्य। तो धान का समर्थन मूल्य यहाँ पर देख सकते हैं कि 18 सितंबर 2018 को मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की अध्यक्षता में मंत्रिपरिषद द्वारा लिए गए महत्वपूर्ण निर्णयों के तहत सामान्य भाग का जो धान है उसका मूल्य हमारा कितना है, 1750 प्रति क्विंटल निर्धारित किया गया है, जबकि ग्रेड ए धान का हमारा मूल्य कितना है, सत्रह सौ सत्तर रुपये प्रति क्विंटल के हिसाब में है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पंद्रहवें प्रवासी भारतीय दिवस की वेबसाइट लॉन्च, अर्थात ये भी बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है कि 15 सितंबर 2018 को उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ एवं केंद्रीय विदेश मंत्री हमारे कौन है यहाँ पर, सुषमा स्वराज जी हैं, नई दिल्ली स्थित जवाहरलाल नेहरू भवन में पंद्रहवें भारतीय दिवस की वेबसाइट को लॉन्च किया है। इस अवसर पर राज्य सरकार एवं विदेश मंत्रालय के मध्य सहमत पत्र एम एम ओ यू पर हस्ताक्षर किए और 9 जनवरी को प्रवासी भारतीय दिवस मनाया जाता है। आप सभी को पता होगा कि गांधी जी इस दिन हमारे दक्षिण अफ्रीका से लौट कर आए थे, ठीक है, इसलिए यहाँ पर भारतीय प्रवासी दिवस मनाया जाता है। और पंद्रहवां भारतीय प्रवासी दिवस जो मनाया जाएगा हमारा, वो 21 से 23 जनवरी 2019 में मनाया जाएगा और ये वाराणसी में आयोजित किया जाएगा। इसकी मुख्य बात यह है कि इस पर भाग कौन लेंगे, तो यहाँ पर 21 जनवरी 2019 को युवा प्रवासी भारतीय दिवस मनाया जाएगा, जिसमें से 18 से 35 आयु वर्ग के लोग प्रतिभाग करेंगे। इसमें नॉर्वे के हमारे कौन होंगे? नॉर्वे के एमपी हिमांशु गुलाटी मुख्य अतिथि होंगे। कौन होंगे? नॉर्वे के हमारे देख सकते हैं, नॉर्वे के एमपी हिमांशु गुलाटी मुख्य अतिथि होंगे तथा न्यूजीलैंड के सांसद हमारे हैं चरणजीत सिंह बख्शी, ये हमारे विशिष्ट हमारे क्या होंगे? अतिथि होंगे। दोनों को आपको स्क्रीनशॉट ले लीजिए। जनवरी को प्रवासी भारतीय दिवस के उद्घाटन के अवसर पर मॉरिशस के हमारे प्रधानमंत्री भी हमारे क्या मुख्य अतिथि होंगे। नेक्स्ट देख लेते हैं। अगला है कि सोलर ऊर्जा लैंप योजना। सोलर ऊर्जा लैंप योजना तो एक अगस्त 2018 को उत्तर प्रदेश में लखनऊ जिले के सरोजनी नगर, कहाँ पर? लखनऊ जिले के सरोजनी नगर विकासखंड में स्थित बेती गांव में, ठीक है, कहाँ पर? बेती गांव में सौर ऊर्जा लैंप योजना का शुभारंभ किया गया है। महिलाओं के सशक्तिकरण हेतु सोलर लैंप बनाने की पहली कंपनी की स्थापना सोनभद्र में की जाएगी, ठीक है, कहाँ पर की जाएगी? तो सोलर लैंप बनाने की स्थापना कहाँ पर की जाएगी? सोनभद्र में की जाएगी। इस योजना के अंतर्गत प्रदेश में हमारे सत्तर लाख सोलर लैंप का वितरण किया जाना लक्षित किया गया है, ठीक है, कितना? सत्तर लाख। नेक्स्ट देख लेते हैं। बाण सागर नहर परियोजना जो कि 15 जुलाई 2018 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जनपद मिर्जापुर, ठीक है, मिर्जापुर में 4008 करोड़ रुपए की विभिन्न विकास परियोजनाओं का लोकार्पण शिलान्यास किया है। रामबाण नहर परियोजना, तो इससे से जोड़ते हैं, देखते हैं क्या है। तो परियोजना में बाण सागर नहर परियोजना एवं चुनार में गंगा नदी पर नवनिर्मित, कहाँ पर है? गंगा नदी पर नवनिर्मित पुल का लोकार्पण तथा राजकीय मेडिकल कॉलेज का शिलान्यास किया है यहाँ पर। यहाँ पर अगला पॉइंट हम लोग देख लेते हैं, जो कि अगला पॉइंट हमको जरूरी है यहाँ पर। हाँ, ये जो नहर है, इस नहर परियोजना में लंबाई हमारी कितनी? एक सौ इकहत्तर मीटर और वर्ष में 1978 में शुरू की गई थी इस नहर परियोजना में। और उत्तर प्रदेश में इस नहर परियोजना से लाभ लेने की बात करें तो कौन कौन लाभ लेते हैं? मिर्जापुर, इलाहाबाद, भदोही, सोनभद्र एवं चंदौली शामिल हमारे हैं, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं, यहाँ पर दिया गया है मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री कृषक वृक्ष योजना। तो कृषक वृक्ष योजना यहाँ पर 17 अप्रैल 2018 को उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना जो कि मनरेगा के तहत निजी खेत की मेड़ अर्थात बाउंड्री पर मुख्यमंत्री कृषि वृक्ष धन योजना के अंतर्गत वृक्षारोपण कराए जाने का निर्णय लिया है। काफ़ी अच्छा किया है कि जो खेत हमारे होते हैं उनके जो ये मेड़ है, ठीक है, मेड़ मतलब ये बंधा हुआ है चारों तरफ से, यहाँ पर उन्होंने क्या किया है, वृक्षारोपण कराने के लिए यहाँ पर योजना चालू की है। इसमें से हमारा देख सकते हैं कि इसके तहत अच्छी गुणवत्ता के बांस, छायादार, फलदार, औषधि वृक्ष प्रजाति आदि पौधे लगाएंगे जो कि मनरेगा योजना में स्वीकृत हैं, वृक्षारोपण किया जाएगा।
और यहाँ पर देख सकते हैं अगला क्वेश्चन है कि नीम परियोजना, कौन सी नीम परियोजना? तेरह अप्रैल दो अठारह को केंद्रीय वस्त्र मंत्री जो कि स्मृति ईरानी है, ठीक है, ये उत्तर प्रदेश के अमेठी ज़िले में, कहाँ पर? उत्तर प्रदेश के अमेठी ज़िले में गुजरात नर्मदा घाटी उर्वरक एवं रसायन लिमिटेड की नीम परियोजना को शुभारंभ किया है, ठीक है। और इसमें नीम के बीज का एकत्र करेगी और जीएनपी की यह परियोजना पाँच राज्यों गुजरात, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, कर्नाटक और राजस्थान के साठ जिलों में 2015 से ये हमारी संचालित भी है। अगला क्वेश्चन हमारा बार बार रिपीट हो रहा है हर एक टेस्ट में कि गंगा हरितमा अभियान तो है क्या, देखते हैं। तो सात अप्रैल दो अठारह को मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने इलाहाबाद में गंगा हरितमा अभियान का शुभारंभ किया है। तो कहाँ पर किया है? आदित्यनाथ ने इलाहाबाद में गंगा हरितमा अभियान का शुभारंभ किया है। इस योजना का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो गंगा नदी के जल ग्रहण क्षेत्रों में हरियाली को बढ़ाना और भूमि के क्षरण को नियंत्रित करना, ये हमारी होती है गंगा हरितमा अभियान। नेक्स्ट हमारा यहाँ पर है कि यह अभियान गंगा नदी के किनारे सटे स्थित प्रदेश के सत्ताईस जनपदों में जनपदों से प्रारंभ किया गया है, जिसमें से नदी के दोनों किनारों में एक किलोमीटर दूरी तक की खाली पड़े क्षेत्रों में वृक्षारोपण कराया जाएगा। यहाँ पर ये अच्छी बात है कि पेड़ पौधे यहाँ पर लग रहे हैं सरकार में, बस ये है कि जॉब भी नहीं मिल रही है, जॉब मिलने लगी तो सभी लोग खुश हो जाएँ। यहाँ पर इस अभियान के तहत राज्य सरकार द्वारा एक व्यक्ति एक वृक्ष, एक व्यक्ति एक वृक्ष के नारे के अंतर्गत जन सामान्य को अपनी निजी भूमि का वृक्षारोपण के लिए प्रोत्साहित किया जाएगा। इस अभियान का कार्बन जो कि ओजोन दिवस कब हमारा किया जाएगा, तो कब तक किया जाएगा? तो 16 सितंबर दो अठारह तक किया जाएगा ये हमारा अभियान जो कि वृक्ष रोपण लगाने के लिए। नेक्स्ट देख लेते हैं, कह रहा है मिशन परिवार विकास। मिशन परिवार विकास 11 जुलाई 2017 को जो कि मनाया जाता है विश्व जनसंख्या दिवस। कब मनाते हैं? 11 जुलाई को मनाते हैं विश्व जनसंख्या दिवस को उत्तर प्रदेश की परिवार कल्याण मंत्री रीता बहुगुणा जोशी एवं राज्य मंत्री जो कि स्वाति सिंह द्वारा, ठीक है, यहाँ पर आपको देख लेना है, जो कि पर, जो हमारे उत्तर प्रदेश की परिवार कल्याण मंत्री हैं रीता बहुगुणा जोशी एवं हमारी राज्य मंत्री हमारी कौन सी यहाँ पर, तो हमारी स्वाति द्वारा संयुक्त रूप से अवंतीबाई चिकित्सालय जो कि बलरामपुर में है, अधिक प्रजनन दर वाले सत्तावन, ठीक है, जिलों में भारत सरकार द्वारा यह योजना जो कि परिवार मिशन योजना का शुभारंभ किया जाएगा। यहाँ पर अगला क्वेश्चन है कि न्यायमूर्ति गोविंद माथुर, ठीक है, न्यायमूर्ति गोविंद माथुर, तो न्यायमूर्ति गोविंद माथुर बहुत हाईलाइट है इस समय। तो चौदह नवंबर दो हज़ार अठारह को न्यायमूर्ति गोविंद माथुर ने इलाहाबाद उच्च न्यायालय के नए मुख्य न्यायाधीश के रूप में शपथ ग्रहण किया है। उत्तर प्रदेश के राज्यपाल राम नाईक ने उन्हें शपथ दिलाई। तो आपको याद रखना है कि जो हाई कोर्ट के न्यायाधीश होते हैं उनको राज्य के राज्यपाल शपथ ग्रहण कराते हैं, ठीक है। लेकिन जो हाई कोर्ट के न्यायाधीश होते हैं तो राष्ट्रपति क्या करते हैं, राष्ट्रपति उनको मनोनीत करते हैं, ठीक है, अर्थात उनको नामित करके लाते हैं। लेकिन शपथ ग्रहण कौन कराते हैं, यहाँ पर हमारे राम नाईक कराएँ। आपको पॉइंट बताना है या कमेंट करके बताना है कि इनको नियुक्त किया है राष्ट्रपति ने, शपथ ग्रहण कराया है राज्यपाल ने। तो आपको बताना है कि अगर ये न्यायमूर्ति गोविंद माथुर त्यागपत्र देना चाहेंगे तो किनको देंगे? आपको बताना है कमेंट करके कि न्यायमूर्ति गोविंद माथुर अगर अपना शपथ ग्रहण अर्थात त्यागपत्र देना चाहते हैं तो त्यागपत्र किसका देते हैं? देखते हैं कि लोगों का जवाब सही से आता है इसमें से, ठीक है। और सही से अगर आपका क्वेश्चन आता है तभी हम आपका नाम भी लेते हैं, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हैं उत्तर प्रदेश के राज्यपाल राम नाईक ने उन्हें शपथ दिलाई। इस पद पर इन्होंने न्यायमूर्ति बी डी भोसले, ठीक है, यहाँ पर डी बी भोसले का स्थान लिया। इसके पहले हमारे कौन थे? डी बी भोसले। और नेक्स्ट देख लेते हैं यहाँ पर क्वेश्चन नंबर, बस हमारा यही था यहाँ पर। तो फ्रेंड्स इतना हमारा क्वेश्चन रहा और एक क्वेश्चन आपके लिए एक और देते हैं। क्वेश्चन नंबर ये है कि मृदा दिवस कब मनाते हैं? विश्व मृदा दिवस कब मनाते हैं? मृदा दिवस कब मनाते हैं? आपको कमेंट कमेंट करके बताना है। साथ में हमारे पिछली वीडियो का भी कमेंट बताना है कि ये जो हमारा कौन सा क्वेश्चन है कि जो हमारे हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश हैं, इन ये अगर त्यागपत्र देना चाहें तो किसको देंगे। तो आइए मिलते हैं हम लोग, देखते हैं उन लोगों से जिन लोगों ने हमारे पिछले वीडियो में कमेंट किया था। और देख सकते हैं कि यहाँ पर जय भीम राहुल कुमार जी, जय भीम सभी के लिए भाई। यहाँ पर है प्रिया मिश्रा ने जवाब दिया है कि सबसे प्रदूषित शहर कौन है? कानपुर है। 150 देश का पहला डिजिटल ऑफिस हरियाणा के गुरुग्राम में खोला जाएगा। और मंजीत यादव हैं, संजय गुप्ता हैं, छवि शर्मा जो है ये हमारे अभी चैनल में नहीं आए हैं। और साथ में यहाँ पर देख सकते हैं अभिषेक पाल ने कहा है, गुरुजी हमारा नाम तो लिया नहीं आपने, प्रिया मिश्रा का लिया है। तो भाई हम आपको बता दें कि हम नाम ने उन्हीं का लेते हैं जिन लोग अच्छे से लिख देते हैं, ताकि हमें पता चले कि नहीं क्वेश्चन में क्या पूछा गया था। अब कोई क्वेश्चन बोल देते हैं पंद्रह का ए, तो पंद्रह के ए भाई हम बताओ इतनी वीडियो डालते हैं तो हमको क्या याद रहेगा कि पंद्रह का ए है कि पंद्रह का बी है। तो इसलिए हम कमेंट जैसे वीडियो हम ओपन करते हैं, मान लो ये जो हम वीडियो पढ़ा रहे हैं तो इसी वीडियो को अगले वीडियो में जब इसी का सेम आएगा वीडियो तभी तो नाम लेंगे ना, तब तक हम भूल जाएंगे पंद्रह का ए था कि पंद्रह का बी था, ठीक ना। तो हम वही नाम लेते हैं जो लोग हमारा सही से यहाँ पर लिख देते हैं तो उन्हीं का नाम लेते हैं, भले यहाँ पर दो तीन नाम लेना पड़े, दो तीन यहाँ पर स्लाइड लेनी पड़ती हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि अंकुश शर्मा है और हमारे करुण कुमार हैं और साथ में यहाँ पर और भी हमारे लोग हैं, जैसे हमारे हैं माही सिंह हैं, ठीक है, माही सिंह ने सही जवाब दिया है। और यहाँ पर हमारे हैं मदन सिंह, नेहा सोनकर, संदीप कुमार, अमृता मौर्य, ये लोगों ने सही जवाब यहाँ पर दिया है। तो बहुत बहुत सभी के लिए धन्यवाद और सभी लोग अच्छे से कमेंट करिए ताकि हम भी आपका नाम लें, ठीक है। तो आप लोग नाराज़ मत होइए, हम नाम लेते हैं लेकिन थोड़ा सा ना उसको अच्छे से लिखोगे तो हम ज़रूर बताएंगे, उसका नाम लेंगे, ठीक है, क्योंकि हमें हर चीज़ याद थोड़ा रहती है इसलिए। तो फ्रेंड्स मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।